हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ मीता मेरे चैनल को कवित मीता में आप सभी का स्वागत है दिवाली करीब आ रही है और आपने भी तो काफे कुछ सोच कर रखा होगा कि कौन सी स्विर्स बनानी है कौन सी नमकीन या फिर कोई स्नैक्स तो दिवाली स्पेसल पर मैं आप लोगों के लीकर आई हूं बहुत ही टेस्टे एंड सूपर क्रिस्पी हल्दी राम स्टाइल मीनी खस्ता कचौरी अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें मैं आपको इसमें कुछ टिप्स भी बताऊंगी जिससे आपकी इस भी बनी रहेगी तो चलिए मीनी खस्ता कचौरी बनाना शुरू करती हूं मैं यहाँ पर एक कप मैदा ली रही हूं अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूगी नमक इसमें हलका ही डाल रही हूं क्यूंकि स्टाफिंग में भी नमक होता है अब इसमें तीन टेबल करके डालूंगी अब इन सब को अच्छे से मिक्स कर लूगी देखिए हमें इसे इस तरह से हाथों से मसल कर मैदे को मिक्स करना है ताकि मोयन मैदे में अच्छे से मिक्स हो जाए आप इसे मिक्स करने में चल्दवाजी बिल्कुल भी ना करें अच्छे से मिक्स करें जब भ मैदे में मोयन पर्फेक्ट है अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसे गूत लूँगी एक साथ जाधा पानी नहीं डालेंगे हमें इसका बिलकुल सॉफ्ट डो बनाना है और जाधा मसलना नहीं है बस हलके हातों से इसे बाइंड करना है मैंने इसका रोटी के आटे के जै 15 मिनिट के लिए ढग कर रख देती हूं मैंने यहाँ पर कुछ मसाले लिए है जिसमें दिर टेबल इस्पून धनिया है सौफ लिया है एक टेबल इस्पून हाफ टेस्पून जीरा है चार लॉंग एक बड़ी इलाइची और दस बारा काली मिर्चे मैंने इसी स्पून से य आने निकाल लेती हूं अब एक पैन में यह सारे मसाले डाल दूंगी और इसे लो फ्लेम पर हलका सा रोस्ट कर लूंगी जब तक इसे खुश्बू ढाने लगे इन मसालों से हमारी स्टफिंग मेंना बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है तो इन मसालों को आप इसकिप ना करें इसे जरूर डाले और रोस्ट करके ही डाले देखिए इसका कलर हलका सा चेंज हो गया है और खुश्बू भी आने लगी है तो मैं गैस बंद कर दीती हूं और इसे प्लेट में निकाल लूंगी और इसे ठंडा होने के लिए रख देती हूं अब ये एक टेबल स्प क्या है तो मैं इसे भी निकाल लेती हूं मैं यहाँ पर कुछ नमकीन ले रहे हूं जिसमें वन फोर्थ कप बेसन की भुजिया है यह आलू भुजिया है और यह मूंग दाल नमकीन है आपके पास जो भी नमकीन पढ़ी हो आप उससे यह स्टफिंग बना सकते हैं जैसे दाल लिया है ना आप चना दाल नमकीन भी ले सकते हैं सबसे पहले एक ग्राइंडिंग जार में यह सारे नमकीन डाल दूंगी यह मूंग दाल यह आलू भुजिया और यह बेसन वाली भुजिया अब इसमें यह 8-10 काजू डाल दूंगी और यह 8-10 बादाम है आप इसके जगह भूनी हुई मूंफली भी ले सकते हैं इसमें थोड़ा सा नर्स का फ्लेवर अच्छा लगता है इसलिए मैंने इसमें नर्स डाला है आप इसे तोड़कर भी डाल सकते हैं वैसे यह टोटली ऑप्शनल है अब मैं इसे थोड़ा दरदरा जैसा ही ग्राइंड कर लूं अब इसी जार में ये सारे खड़े मसाले डाल दूँगी अब इसमें एक टीस्पून काला नमक डाल दूँगी नमक आप अपने टेस्ट के एक ओर्डिंग डाले हाफ टीस्पून लाल मिर्च पाउडर है इसकी जगह आप काश्मीरी मिर्च भी ले सकते हैं वन फोर स्पून चीनी डाल रही हूँ ये ऑप्शनल है पर अच्छा लगता है खटा मीठा फ्लेवर इसमें अब मैं इसे ग्राइंट कर लूँगी देखे मैंने इसे बारिक पीस लिया है अब इसमें ये मसाले डाल दूँगी अब ये जो तिल रोस्ट किया था न वो भी डाल दीती हूँ आप चाहें तो तिल को मसाले के साथ ग्राइंट करके भी डाल सकते हैं पर मैं इसी तरह डाल रही हूँ नमक मैं भी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि नमकीन में भी काफी नमक होता है इन सब को मिक्स कर लेती अब ये दो चम्मच गुड इमली की खटी मीठी चटनी डाल रहे हूँ ताकि बाइंड अच्छे से हो जाए और इसे मिक्स कर लूँगी ये हाथ से मुझे मिक्स करना होगा, इस्पून से मिक्स नहीं होगा गुड इमली की चटनी का वीडियो पहले मैं बना चुकी हूँ तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्सन बॉक्स में और आई बटन में ढाल दूँगी इस चटनी की जगह आप टोमैटो केचप भी डाल सकते हैं, पानी मद डालिएगा, इससे हमारी कचोरी की सेल्फ लाइफ कम हो जाती है ये अच्छे से मिक्स हो गया है, तो अब मैं इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लूँगी, देखे इस तरह से ये देखे, मैंने सारे बॉल्स इस तरह से बना लिये हैं, 15 मिनिट हो गया है, तो मैं डो को देख लेती हूँ, इसे एक बार फिर से नीड कर लेती हूँ, और इसकी छोटी छोटी लोई तोड लूँगी, और देखे, इसका मैदा कितना सॉफ्ट है, मैं आपको पास से हाती हूँ, इसी तरह का डों हमें रखना है, बिल्कुल सॉफ्ट जैसा, और छोटी छोटी लोई तोड लोगी, अब एक लोई को हतेलियों के बीच लेकर गोल कर लोगी, और इसे कटूरी की तरह बना कर थाम और फिंगर के बीच में रख लोगी, और ये स्टफिंग बॉल इसके बीच में रख कर हलका सा प्लेस करूँगी, और इसे इस तरह से कवर कर दूँगी, और इक्स्ट्र मैदा इस तरह से गोल घुमाते वे हटा दूँगी, इस तरह से कचौरी को हतेलियों के बीच घुमा कर चिकना कर लोगी, कहीं से भी ये कचौरी क्रैक नहीं है, ये ग्रैक हुआ तो कचोरी फ्राई करते वक्त फट सकती है इस बात का आप ध्यान रखें इसी तरह मैं दूसरी कचोरी भी बना लूगी जब हम कटोरी की तरह बनाते है न तो किनारे का हिस्सा पतला करेंगे और ये बीच का हिस्सा मोटा ही रखेंगे और इस बॉल को पीच में रखकर finger से प्रेस करूंगी और thumb और finger के help से cover कर दूँगी और जो extra मैदा है उसे इसी तरह से गोल गुमाते वे निकाल लूँगी और इसे अच्छे से गोल कर लेना है हलकी हातों से इस तरह से मैं कचोरी बना लूँगी यहाँ पर मैंने वाइल को करब होने के लिए रख दिय है वाइल को बहुत ज़्यादा गरम नहीं करेंगे मैं एक बार चेक कर लेती हूँ दीखे इसे हलका हलका बबल निकल रहा है हमें बस इतना ही गरम वाइल चाहिए अब मैं कचोरी को एक बार गोल करते वे वाइल में डालती जाओंगी और flame को लो ही रखेंगे हलके हाथों से इसे पलट दूँगी हमें कड़ाई में इतना वाइल डालना है जिससे सारी कचोरियां अच्छे से वाइल में डूब जाए देखे इसमें हलका हलका कलर चेंज होना शुरू हो गया है इसे थोड़ी देर और होने देती हूँ फ्लेम को लो ही रखूंगी एक बैच फ्राई करने में लगभग 12-15 मिनट लग जाता है देखे कचोरी में अच्छा गोल्डेन कलर आ गया है तो अब मैं इसे निकाल लेती हूँ अभी वाइल काफी गरम है तो थोड़ी देर के लिए गैस बंद कर देती हूँ और वाइल का टेंपरिचर थोड़ा कम होगा तब सेकंड बैच फ्राई करूँगी इसी तरह मैं सेकंड बैच भी फ्राई कर लूँगी फ्लेम लो रहने दूँगी अब इसे हलके हातों से थोड़ा सा हिला दूँगी देखे कलर चेंज होना शुरू हो गया है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को फ्रेस करना बिल्कुल ना भूलें कचोरी का कलर अच्छा गोल्डेन हो गया है तो मैं इसे निकाल लेती हूँ इसे आप शाम की चाय के साथ इंज्वाई करें या किसी मेहमान के आने पर खेलाएं सभी को बहुत प तक स्टोर करके रख सकते हैं मैं आपको एक काट कर दिखाते हूं कितनी क्रिस्पी बनी है ये तो आप भी बनाए इस देवाली पर और मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में